नमस्का दोस्तों मैं रश्मी मेरे चैनल में आप सब का स्वागत है साल 2013 में वर्ट सावित्री व्रत 19 माई दिन सुक्रवार को पढ़ रहा है तो पूजा के समय हम कुछ उपाय करें जिससे हमारी पती किया ही तीर खोगी और उन्हें आकास्मिक संकर से बचा सकते हैं इस दिन विवाहित महिलाएं विशिष्ट अनुष्ठानों और प्रक्रियाओं का पालन करती है बर्गत की पेड की पूजा करते हैं जिसे वर्ट प्रिट भी कहा जाता है बर्गत की पेड की पूजा करने से दीर खायू श्रम्रत्य अखन्शुकी बाप्ती होती सभी प्रकार के संगर्स और दुखों का नास होता है कहा जाता है इस दिन सावित्री ने अपने पति सत्यवान की जीवन को यमराज से चंगोल से छुड़बाया था वर्ट सावित्री पूजा का सुमूर्थ क्या है अब आपको पूजा करना है अब आवश्या तिति 19 माई को शुरू है 19 माई को आपको दिया तिति में व्रत रखना है पूजा का सुमूर्थ 7 पच करके 8 मिनाट से 10 पच कर 43 मिनाट तक है इस बीच में आप पूजन कर सकते हैं पारण का सही समय सनी भाहर 20 माई दो हचारतेईस आप 5 पच कर 21 मिनाट के बाद कभी भी पारण कर सकते हैं पूजा के लिए में किन किन सा मगरिव क्या उश्यक्ता होने वाली लाल कलावा या मौली या सूर मासका पंखा परगत के पत्ति लाल वस्त्र पूजा में बिछाने के लिए कुमकुमिया रोली थूख तीप उस्त पल जल भरा हुआ कलस सुहाग का समान चना भोग के लिए मुम फली के दाने इसके साथ साथ हमें पूजा के लिए फल जो भी मौस में आपको मिल जाते हैं फूल कोई भी मिठाई वगेरा भी ले सकते हैं पूजा आपको क्या सिक करने वर्ट सावित्ति व्रत के दिन महिलाएं सुह श्नान कर लेवे श्नान के बाद नए कपड़े चूडियां पहने माथे पर सिंधू लगाएं वट या बर्गत के पेड़ की जड़ को जल अरपित करे गुड़ चना, फल, अक्षत और फूल अरपित करे व्रत कथा पढ़े एवं सुने महिलाएं वट प्रच के चारो और पीले ये लाल रंका दागा बांद कर वट के पेड़ की परिक्रमा करे परिक्रमा करते समय स्वभाग और पती की लंबी आई की कामना करे महिलाई खर में बड़ो और विवाहित महिलाएं से आश्रिवादा वस लेवें कुछ भी आप दान से दे सकते हैं जो भी आप दान देना चाहें दान देना बहुत ज्यादा फल का रख होता है इस दिन लोग गरीबों और जरुरत मांदों को भी अपने सामर्थ के अनुसार चीजे दान दे सकते हैं वर्ट सावित्री ब्रत के दिन हमें कैसा वेहार करना चाहिए क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए वर्ट सावित्री दिन के दिन अपने जीवन साथी से किसी वात को लेकर विवाद विवाद जगड़ा ना करें दोनों एक दूसरे के साथ अच्छा वेहार करें इस दिन कोई भी गलत कारे किसी के साथ छलादी की ओजना भी ना बनाएं क्योंकि उग्रत रखने से मन वचन और कर्म की सुद्धता के लिए रखा जाता है मन में किसी का बुरा सोचने से भी व्यक्तिस का फर्ग नहीं मिल पाता है वर्ट सावित्री के दिन महिलाओं को काले नीले और सुफेत रंके वस्त नहीं पहनने चाहिए और ऐसी ही चूड़ियां भी नहीं पहनने चाहिए वर्ट सावित्री म्रत की महिमा क्या है मानता है कि जिस दिन बाद सावित्री ने अपने कठो तब से पातिस सत्यवान को वर्ट प्रच के नीचे जीवित किया था इसलिए इस दिन का विशेश महात्तो है जो भी मैला इस दिन ब्रच कर माता सावित्री शेत्वान की पूजा करती है इस ब्रच की कठा सुनते है उनके सुहाग से अकाल म्रत्यू का खत्रा तरल जाता है साथ ही इस ब्रच के प्रभाव से उसे सुक्षम म्रत्य की प्राप्ती होती है वर्ट सावित्री व्रत के दिन पहले से ही व्रत रखने की हमें पूरी तैयारी कर लेनी चाहिए एक दिन पहले ही व्रत रखने का संकल ले व्रत वाले दिन नी राह आ रहे है यानि अन्यका सेवर ना करें जैल ग्रहन कर सकते हैं वर्ट सावित्री व्रत वाले दिन विले वस्त धारन करें अगर पहले वार व्रत कर रहे ही तो मायके मिश्वत को प्रारंब करें इस दिन सुहाग के समागरी मायके से ही आने चाहिए इस व्रत की सच्छे मंद से रखें परगत की पेड की पूजा करें आम पूआ चाना पूरी खरबूजा आधी चीजों से वर्ट प्रच की पूजा करें, वर्ट का पारन करें, हमें वर्ट का जो पारन का न भीगे हुए चने खा करीं करना है वर्ट सावित्री प्रच के दिन पत्ती की लंबी आई और संतान की प्राप्ति के लिए वर्ट प्रच की पूजा करने चाहिए कच्च्या सूच साथ बार लपेटना चाहिए साथी ब्रत का पारण भी भीगे चने से करें प्रत रखने पर प्रमिचर का पालन करें अखन स्वभाग की प्राप्ति के लिए महिलाओ को सोलस्ट रंगार करना चाहिए इस दिन लाल पीले हरे रंग के कपड़ों का प्रयोग करें पुजा पाठ के लिए इन रंगों का ही प्रयोग करना सुमाना जाता है भूल कर भी काले सभेद रंगों का प्रयोग ना करें हमें की नेमों का पालन करना चाहिए वर साथ ब्रत के दिन सबसे पहले इश्ञान करके सुहागर में लालाल रंग के साड़ी और श्रंगार पहने पूजागर में वड़ प्रच्छ के नीचे पूजा इस्थान के सापसफाई गंगाजल से छिरकाव कर ले भी बास वाली टोकरी में सब्धधान भर के उसे ब्रह्मा जी की मूर्ति को इस्थापित करें दूसरी टोकरी में भी सब्धधान भर का सावित्री और सत्यवान की मूर्ति इस्थापित कर लें इस टोकरी को पहले टोकरी के बायों रखें दोनों ही टोक्री वट प्रच के नीची ले जाका इस्थापित करें, पेड में चावल के आटे का च्छाप या पीठा लगावें, वट प्रच की जड को जल अर्पित करें, चारों और साथ बार कच्छा धागाला पेटे वट प्रच की परिक्स्मा करें, इसके पश्चात प्रच की जड को जल अर्पित करने के प्रच्छा धागा सूथ लपेटे, आप प्रच्छ की परिक्मा करें, ये परिक्मा साथ ग्यारा इक कहसाब अपने हिसाब से करें, चनिक का बाइना कुछ पैसे अपने सास को दिया असे रवाद करें, वालना आज का प्राद ये एक कोई दूसरा निशान ना हो का पूजन कर आठ भूंदी के लड़ू खिला कर उसकी परिक्रमा करें, उसकी पूँच से अपने सिर्को आठ बार जा, जाड दे, काला, सूर्मा, सूंसान इस्थान में हाथ भर गढड़ा, खोद कर गार दे, कुद देखो तेल लगा कर रोटी खिलाएं, पीपल व्रच की परिक्रमा करें, समय प्राते काल में मीठा दूद व्रच की जड़ में चड़ाएं, तेल का दीपक पश्यम की और बत्ती कर लगाएं, ओम, शंशन, श्यराय नमा मंत्र का पढ़ते हुए, एक एक दाना मीठी नुक्ती का प्रतिक परिक्रमा पर एक मंत्र तथा एक दाना चड़ाएं, देपता से क्रपा प्राप्त करने के लिए प्रातना करें, 800 ग्राम सर्चो का तेल दान करें, काले कपड़े नीलम का दान करें, हर्मा चालीशा पढ़ते हुए प्रतिक चौपाई पर एक परिक्रमा करें, इस तरह से आपको मैंने अल सनी यंत्रे धारन करें, अत्वा काले घोडे की नाल या नाओ की कील का छल्ला बीच की अंगली में धारन कर लें, तो इस तरह से एक क्वाकाल म्रत्व से भचाने के लिए और उनकी आयू तीर खोब, इसके लिए कोई न कोई उपाई अवश करें, और इन सब बातोंगा ध् कमेंट करके जरूर बताएं, पहली बाट चैनल कर दीजेगा सब्सक्राइब लाइक शियर करें